आपको कहीं ना कहीं ये लगता है कि अगर आप वो इंटरव्यू देने जाते बैंक का और वो नॉलेज आपके पास नहीं होती तो आप शायद मुझे लगता है हंड्रेड परसेंट रिजेक्ट हो जाते।
हंड्रेड परसेंट सर because sir मुझे तो कुछ पता ही नहीं था ना। मुझे बैंक्स के बारे में कुछ इतना स्पेशली नहीं पता, जो नॉर्मल लोग जानते हैं वही जानता हूँ।
हम्म।
और जब तक नॉर्मल जानते हैं वो आप जानते हो तो तो फिर होना कैसे भी नहीं हो सकता ना।
तो हिमांशु आपने कोर्स में एनरोल किया आपको जो स्किल सेट चाहिए थे वो मिल गए। प्लेसमेंट एक्सपीरियंस कैसा रहा आप
सर प्लेसमेंट एक्सपीरियंस वैसे मेरा अच्छा था बट कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी हो गई और लास्ट में जिस टाइम पे मुझे लग रहा था कि मैं बिल्कुल प्रिपेयर्ड हूँ, बहुत अच्छे तरीके से प्रिपेयर्ड हूँ, एक बार में ही इंटरव्यू क्रैक कर दूँ, ये कंडीशन थी।
हम्म। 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 तो मतलब आपने पूरी रिसर्च करी कि जो यहाँ पढ़ने वाला हूँ वो वहाँ पे भी पढ़ने वाला हूँ लेकिन प्राइस काफ़ी हाई था।
जी।
ठीक है आपने क्या किया फिर?
और उसकी प्राइस रेंज यहाँ से शायद बहुत ज़्यादा ही होगी।
मतलब इंटू थ्री फोर एक्स कर लो राइट तीन चार गुना कर लो उतना था।
ढाई डाउन यस बिल्कुल।
हाय हिमांशु कैसे हो?
सर मैं बढ़िया हूँ, आप बताइए।
मैं बहुत अच्छा हूँ यार and thank you so much for coming here तो बताओ यार अपने बारे में कुछ हमारे व्यूअर्स को कि आप कहाँ से हो क्या करते हो अभी आपकी फैमिली में कौन कौन है कुछ अपने बारे में बताओ।
यस सर सो सर मैं सबसे पहले बताना चाहूँगा, मेरा नाम हिमांशु है और मैं ग्वालियर के पास भिंड से हूँ और करंट में मैं जॉब ए यू बैंक में कर रहा हूँ।
हम्म। हम्म। ओके।
जी, सेल्स की पोस्ट पे।
ओके।
Then
तो ठीक है जॉब जॉब आप एयू में कर रहे हो तो इससे पहले आपने मतलब स्कूलिंग कहाँ से किया है ग्रेजुएशन में क्या किया है?
जी सर, मैं सबसे पहले बताऊँ कि जो जो ट्वेल्थ तक स्टडीज़ थी वो मेरी भिंड से ही थी, जो कि मैंने हिंदी मीडियम से किया था।
ठीक है। तो ओके।
Then जिसमें मैंने बायो लिया था, बायोलॉजी का स्टूडेंट हूँ मैं।
अच्छा।
और फिर मैंने ग्रेजुएशन किया, ग्रेजुएशन में मैंने बीएससी किया वही बायोलॉजी से, क्योंकि मेरा जो सपना था ना वो डॉक्टर बनने का था,
हम्म। अच्छा। तो आप मतलब आपका पूरा एक ड्रीम था स्टार्टिंग से कि आपको डॉक्टर बनना है।
डॉक्टर बनना।
ठीक है फिर क्या हुआ?
सो मैं उसी टाइम से नीट की प्रिपरेशन में लग गया।
नीट की आप तैयारी कर ठीक है।
मैंने कहा बनना है तो डॉक्टर ही बनना है।
तो आपने कैसे प्रिपरेशन करी नीट की?
तो उसी टाइम पे पीडब्ल्यू का एक बैच आया था, पीडब्ल्यू हिंदी मीडियम करके, जो कि क्रैश कोर्स था।
ओके।
और तीन से छः महीने रह गए थे अप्रोक्सीमेटली एग्ज़ाम के।
हम्म।
तो उस टाइम पे मैंने प्रिपरेशन स्टार्ट की ऑनलाइन के थ्रू पीडब्ल्यू से।
ठीक है।
तो उसी प्रिपरेशन के दौरान एग्ज़ाम नहीं निकला,
अच्छा पहला अटेम्प्ट दिया नहीं निकला।
नहीं निकला। तो मुझे हाँ तो मुझे नहीं इतना नहीं लगा क्योंकि मैंने उतना आउटपुट नहीं दिया था कि मुझे लगे कि हाँ एग्ज़ाम नहीं निकला तो थोड़ा बुरा लगा।
फिर आपने क्या किया? हम्म। फिर से ट्राई करता ठीक है।
हाँ मैंने फिर से अटेम्प्ट दिया, मेहनत भी की थी, अच्छी मेहनत थी, 515 प्लस मार्क्स थी ऑनलाइन की तैयारी से, वो पी डब्ल्यू से ही की है।
हम्म। हम्म। ओके।
फिर भी वह पाँच नंबर कुछ से रह गया था, जो कि एम पी एम पी में एम बी बी एस मिल जाता है।
रह
वेरी सैड यार very sad to know that तो दूसरा नहीं हुआ मुझे बहुत बुरा लग रहा है सुन के क्योंकि पाँच नंबर तो मतलब बिल्कुल ही आप बिल्कुल अपनी डेस्टिनेशन तक पहुंच ही गए थे राइट तो बहुत फिर ऐसा बहुत डीमोटिवेट फील किया फिर क्या सोचा मतलब कि अब अब क्या करना है फिर से री अटेम्प्ट तीसरा अटेम्प्ट देना है?
नहीं हो पाया। यस सर। जैसे मैं टूटा था अंदर से बट एक आग रहती है जो लगता है कि भाई एक अटेम्प्ट और देना चाहिए, हो सकता है हो जाए।
हम्म। हाँ।
कहीं कमियां रही हों, कुछ ऐसे इश्यूज रहे हों जिसकी कारण से नहीं हुआ हो मेरा, मैंने कहा एक अटेम्प्ट और
हम्म हम्म। तीसरे अटेम्प्ट के लिए आपने फिर से तैयारी शुरू ठीक है।
किया जाए। मैंने मतलब जितना हो सकता था मेरे से, मैंने उतना प्रयास किया उसके लिए।
ठीक है।
मैंने दिन रात एक कर दी, चौबीस घंटे में से सोलह सत्रह घंटे में पढ़ाई में लग गया था।
हम्म।
वो स्कोर कहीं ना कहीं उसी रेंज पे जाके रह गया।
फिर से रह गया।
उस साल जो है NEET का कट ऑफ जो एम बी बी एस के लिए वो पाँच सात दस नंबर और बढ़ चुका था।
ओ
और वही रेंज जो मैं पहले रह गया था पाँच सात नंबर से, वही रेंज में फिर रह गया।
बहुत बहुत ही मतलब मुझे बहुत दुख हो रहा है सुन के कि आपने मेहनत की लेकिन फिर भी नहीं हुआ। बट इसका मतलब मैं मतलब मेरा पर्सनल ये मानना है कि ऐसा नहीं है कि अगर नहीं हुआ तो फिर आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। I think आपने भी वैसा ही सोचा होगा। आपने उसके बाद क्या किया?
उस समय तो सर मैं बिल्कुल टूट चुका था। मैंने कहा आप वो कोई मतलब नहीं है कोई करने से, सब बंद करो, क्योंकि आ, सबको पता है कि अगर हम ट्राई कर चुके हैं, काफ़ी हद तक ट्राई कर चुके हैं, तो नहीं हो रहा या अपनी गलती हो, जो कुछ भी हो, बट अंदर से इंसान टूट जाता है।
हम्म। हम्म। फैमिली का क्या कहना था?
फैमिली का कहना था कि भाई बहुत पैसे बर्बाद हो चुके हैं, अब रहने दे।
हम्म। तो कहीं ना कहीं मतलब उनको भी ट्रस्ट नहीं था कि और वो भी परेशान थे कि भाई आपका सपना था आप नहीं कर पाए।
हाँ,
फिर आपने मतलब फिर क्या किया? अच्छा आगे बताओ।
तो उस टाइम पे मतलब यही सोचते सोचते मतलब एक तो प्रॉब्लम ये भी थी कि उम्र जो थी ना वो अब बढ़ती जा रही थी।
हम्म हम्म।
जिस दौर पे पढ़ाई के साथ पैसे की ज़रूरत होती है, जो कि हम घर से नहीं मांग सकते बार बार।
तो कोई फाइनेंशियली आपको चैलेंजेस थे? कुछ ऐसा मतलब आपको लगता था कि मुझे फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट होना है मुझे अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है ऐसा कुछ था और इसलिए आप सोचते थे कि अब मैं कुछ अपना करता हूँ या पैसे कमाता हूँ और सपोर्ट करता हूँ ऐसा कुछ था?
हाँ सर, सेम ऐसा ही था।
हम्म।
फिर मैंने अपना एक बिजनेस स्टार्ट किया जो कि कार पार्ट्स का था, जिसमें कार के जो बम्पर वगैरह है उसकी अब शॉप डाली थी, जो कि बिजनेस स्टार्ट किया।
अच्छा। ओके। हम्म।
वो चलाया कुछ समय तक, फिर अचानक
कुछ परेशानी आपको देखते हुए मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ बाधाएं या कुछ परेशानियां आपको उस बिजनेस में भी आई।
परेशानी आई थी।
ओ बताना।
बस परेशानी ये थी कि वो जुनून अंदर था, वो छेड़ रहा था
अच्छा।
कि भाई तू वो कर रहा था और छोड़ के कैसे चला। फिर ठीक है, ऐसे ऐसे समय निकला, थोड़ा बहुत अंदर से मन नहीं माना। पीडब्ल्यू के साथ जुड़ा तो था ही, जो कि मैंने NEET की प्रिपरेशन की थी उसके साथ।
हम्म, हाँ।
बी एफ़ एस I के बारे में मैंने सुना।
अच्छा अपना बिज़नेस करते करते आपने बीएफएसआई के बारे में कुछ सुना।
बी एफ़ एस सुना। फिर मैंने सोचा कि बी एफ़ एस I है क्या, पहले जाना जाए।
हम्म।
पता किया तो पता चला कि बैंकिंग फाइनेंस से रिलेटेड कोर्स है जो कि पी डब्ल्यू करा रहा है और एक ऐसी प्राइस रेंज में करा रहा है जो कि पॉकेट फ्रेंडली।
हम्म। ठीक है।
मुझे लगा करा जाए।
नहीं तो आपने सिर्फ़ पॉकेट फ्रेंडली देखते हुए किया या फिर आपने कुछ उसके बारे में रिसर्च की कि एक्चुअली बीएफएसआई है क्या? ठीक है उससे होगा क्या? ये तो कुछ आपने मतलब ढूंढा होगा ना।
जी सर, ऑफकोर्स सर।
हम्म, बताइए।
मैंने ढूंढा, मैंने सर्च किया तो मैंने कई ऐसे इंस्टीट्यूट से जिनको मैंने एक बार देखा तो उनकी फ़ीस जो थी ना वो प्राइस रेंज में काफ़ी हाई थी
हम्म। एग्रीड यस
और बता वही पढ़ा वही रहे थे जो यहाँ पढ़ा।
तो मतलब आपने पूरी रिसर्च करी कि जो यहाँ पढ़ने वाला हूँ वो वहाँ पे भी पढ़ने वाला हूँ लेकिन प्राइस काफ़ी हाई था।
जी।
ठीक है आपने क्या किया फिर?
उसकी प्राइस रेंज यहाँ से शायद है बहुत ज़्यादा ही होगी, ढाई ढाई।
मतलब इंटू थ्री फोर एक्स कर लो राइट तीन चार गुना कर लो वो इतना था।
यस, बिल्कुल उतनी ही थी।
हम्म हम्म
तो मैंने मतलब पीडब्ल्यू के ऊपर ट्रस्ट भी था थोड़ा, इससे थोड़ा और भी बिल्ड हुआ कि ठीक है पैसे भी कम है और जो ब्रांड वैल्यू है कुछ तो है।
हम्म। तो मतलब ये तो आपको पीडब्ल्यू पे ट्रस्ट था राइट लेकिन आपने बीएफएसआई के बारे में क्या जाना कि आपको एक्चुअली मतलब बीएफएसआई क्या है और आपको उससे क्या मिलने वाला है ये तो आपने सोचा होगा ना कि इस कोर्स को करने से मुझे क्या सीखने को मिलेगा और मैं कहाँ जा सकता हूँ।
जी सर, उसको ही मैंने देखा कि सबसे पहले मैंने ये चेक किया कि बी एफ एस I है कैसी इंडस्ट्री, आखिर इसमें आगे ग्रोथ हो सकती है या नहीं, या मैं यहीं थम जाऊँगा।
हम्म हम्म बिल्कुल। सही बात है। हम्म,
तो पता चला कि बहुत ग्रोथ इंडस्ट्री है, बहुत ब्रॉड है और ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कभी बंद नहीं होने वाली, क्योंकि बैंक कभी बंद नहीं होते।
हाँ।
अगर पिछले भी कभी बैंक्स को देखा जाए ना तो सबसे पुरानी बैंक भी आज के डेट बंद नहीं है, वो भी चल रही है।
राइट हाँ हाँ हाँ।
बस यही एक रीज़न था कि मुझे लगा कि यही एक इंडस्ट्री है जो कुछ मुझे कुछ बना सकती है।
ठीक है तो आपको लगा कि चलो डॉक्टर नहीं बन पाया कोई बात नहीं अपना काम शुरू किया इसमें मन नहीं लग रहा है खुद कुछ करना है मतलब कुछ पढ़ना है कुछ सीखना है इंडस्ट्री में आना है तो आपको लगा कि बीएफएसआई इंडस्ट्री एक ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें आप अपना करियर बना सकते हो और अपने आप को ऐसा सक्सेसफुल मैन देख सकते हो कुछ सालों के बाद।
हाँ, यस।
ठीक है फेयर इनफ तो आपने आपकी सोच बहुत सही थी। मैं I would love to appreciate कि आपने ऐसा सोचा कि एक बार फेलियर आया फिर बिज़नेस किया वो भी आपने छोड़ के आपने डिसाइड किया कि मैं इस इंडस्ट्री में जाना चाहूँगा। So that's that's really good तो उसके बाद आपने क्या किया? मतलब बी एफ एस I के पी डब्ल्यू स्किल्स का कोर्स देखने के बाद आपको कैसा एक्सपीरियंस रहा? आपकी जर्नी कैसी रही? क्या क्या आपने सीखा? कैसे आपके टीचर्स थे? उसके बारे में कुछ आप बताओगे अपना एक्सपीरियंस
मैं अगर सर बी एफ एस I की बात करूँ यहाँ से तो मैंने बहुत कुछ सीखा।
हम्म।
सबसे पहले आ, क्लास में कोर बैंकिंग में पूजा मैम थी जिन्होंने बैंकिंग की कई टर्म्स समझाए बहुत अच्छी तरीके से समझाए जिन्हें मैं नहीं जानता था और जिन टर्म्स ने इंटरव्यू में बहुत हेल्प की। बैंकिंग क्या है क्या सिस्टम है कैसे चलता है सारा कुछ उन्होंने बताया।
हम्म।
बैंक की हिस्ट्रीज
तो मतलब आपको कहीं ना कहीं ये लगता है कि अगर आप वो इंटरव्यू देने जाते बैंक का और वो नॉलेज आपके पास नहीं होती तो आप शायद और मुझे लगता है हंड्रेड परसेंट रिजेक्ट हो जाते।
hundred percent sir because sir मुझे तो कुछ पता ही नहीं था ना। मुझे बैंक्स के बारे में कुछ इतना स्पेशली नहीं पता जो नॉर्मल लोग जानते हैं वही जानता हूँ।
हम्म।
और जब तक नॉर्मल जानते हैं वो आप जानते हो तो तो फिर होना कैसे भी नहीं हो सकता ना।
राइट राइट ठीक है तो कोर बैंकिंग की नॉलेज आपको मिली और आपने इंटरव्यू में अच्छे से मतलब जो भी आपको नॉलेज आपने जो भी सीखा वो बताया। उसके अलावा और भी कोई स्किल सेट ऐसा डेवलप किया जिससे आपका मतलब पूरा तीन महीने में आप कहोगे कि मेरा ट्रांसफॉर्मेशन हो गया मेरी पूरी पर्सनैलिटी चेंज हो गई वो कौन सी स्किल्स थी?
Soft skills
okay
communication skill को सुधारा है जो कि मैं आज के आपके सामने बैठ के बात कर पा रहा हूँ ये शायद उसी की वजह से।
हम्म। मतलब आप मतलब इतना कॉन्फिडेंटली बोल रहे हो और आप बोल रहे हो कि उसी स्किल्स की वजह से आप आज मेरे से बात कर पा रहे हो। ग्रेट
जो कि सर सॉफ्ट स्किल्स में वृंदा मैम थी बहुत अच्छी तरीके से।
ठीक है।
जूम पे लेती थी बट कैमरा ऑन कर कैमरा बंद करके आप क्लास नहीं ले सकते।
हम्म, क्योंकि वो इंटरेक्ट करना चाहती थी आपसे।
उन्हें आपके अंदर का जो डर है वो ख़त्म करना है जो कि आप कैमरा ऑन करके आमने सामने बैठ के उनके आंखों से आंखें मिला के बात करोगे तब वो आपके अंदर पैदा हो
सही बात है। तभी तो हम एक दूसरे से भी बात कर पा रहे राइट तो हिमांशु आपने कोर्स में एनरोल किया आपको जो स्किल सेट चाहिए थे वो मिल गए।
बस बस वही।
प्लेसमेंट एक्सपीरियंस कैसा रहा आप?
सर प्लेसमेंट एक्सपीरियंस वैसे मेरा अच्छा था बट कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी हो गई और लास्ट में जिस टाइम पे मुझे लग रहा था कि मैं बिल्कुल प्रिपेयर्ड हूँ बहुत अच्छी तरीके से प्रिपेयर्ड हूँ एक बार में ही इंटरव्यू क्रैक कर दूँ ये कंडीशन थी।
हम्म। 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 हम्म।
मैं जब पहुँचा ना उस टाइम पे तो मुझे बड़ा अजीब लगा कि अंदर से इतनी घबराहट कि भाई पता नहीं होगा कि नहीं होगा यार।
हम्म। हम्म, बिल्कुल सही बात। हम्म।
कुछ कह नहीं सकते मतलब ये अंदर चल रहा था तो अंदर जाने की इच्छा नहीं थी।
हम्म।
तो मैंने उसी टाइम पे मैम से कांटेक्ट किया मैंने कहा मैम ऐसा ऐसा इशू है और मैं इंटरव्यू देने के लिए अंदर जा रहा हूँ।
हम्म।
तो मैंने मेरे को समझाया कि क्या करना चाहिए।
मतलब डरे हुए थे बिल्कुल डरे हुए थे
डरा हुआ था मैं अंदर से कि मतलब जाऊँ कि नहीं जाऊँ वहाँ तक तो पहुँच गया बट अंदर जाऊँगी नहीं जाऊँ।
हम्म।
फिर मैम ने समझा मैं समझा कि हाँ जाना चाहिए तभी होगा नहीं बाहर बैठे से कोई मतलब नहीं है।
इंटरव्यू के टाइम पे भी गाइड किया और अवेलेबल थी मैम कि आपको मोटिवेट किया राइट कॉन्फिडेंस आपका बूस्ट किया।
यस और प्लेसमेंट टीम को ही मैंने कॉल किया।
हम्म।
मैंने कहा सर ऐसा इशू है। तुरंत सॉल्व हुआ था मैंने एक एक मिनट के अंदर अंदर।
ग्रेट ग्रेट तो फिर आपने इंटरव्यू दिया कितनी देर आपका इंटरव्यू चला?
और वो इंटरव्यू अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी मिनट चला हुआ।
ओके
और उन्होंने उसी टाइम पे बोल दिया था कि आप सिलेक्टेड हो एचआर का कॉल आएगा आप जो आपकी प्रोसेस है आगे की वो आप कंप्लीट करो।
मतलब उन बीस मिनट में क्या उन्होंने सारी चीज़ें जो क्वेश्चंस पूछे थे वो आपके कोर्स से रिलेटेड थे?
सर कंप्लीट मुझे तो ये लग रहा था कि वहीं से कॉपी किया गया है।
जो आपने सीखा था? अच्छा।
मुझे तो सर उस टाइम पे ये लगा, क्योंकि जो चीज़ें पढ़ाई गई, जो चीज़ समझाई गई, जो चीज़ सॉफ्ट स्किल्स में भी बताई गई,
ओके। हम्म। सेम।
बिल्कुल कॉपी था।
तो जो नॉलेज बैंक्स या फाइनेंशियल कंपनीज देखती हैं हमारे आज के मतलब यूथ में या ग्रेजुएट्स में, तो इस कोर्स में वो सारी चीज़ें कवर्ड है। वही चीज़ें इसलिए बोलते हैं कि इंडस्ट्री रेलिवेंट करिकुलम है इस कोर्स का, जो तीन महीने में आपको पढ़ाया जाता है, एंड वही चीज़ आपको हेल्प करती है at the end interview crack करने में।
बस यही मैं सोच नहीं पा, क्योंकि प्राइस कम थी तो विश्वास होने में समस्या होती, क्योंकि मैंने देखा कि जो कोर्स अदर इंडस्ट्रीज इंस्टीट्यूट्स वगैरह जो है वो तीन चार लाख रुपए पाँच लाख रुपए तक भी करवा रहे हैं, सिमिलर कोर्स है, प्लेसमेंट भी देंगे, फिर क्या है, हो सकता है कुछ हो ही नहीं बीस बाईस हज़ार रुपये में।
राइट, बिल्कुल। हाँ। हम्म, आता है डाउट, बट सी हमेशा ऐसा नहीं होता कि कोई चीज़ कम प्राइस में है तो उसकी वैल्यू नहीं है, राइट?
बस।
वो वैल्यू आपको समझ में आ गई है। तो कोई ऐसा लास्ट मैसेज आप देना चाहोगे जो बच्चे या जो जो स्टूडेंट्स हैं जो अभी डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, उनका भी कोई एम्बिशन था, जैसे आप भी फंसे हुए थे, राइट, खुद का बिजनेस स्टार्ट किया तभी भी प्रॉब्लम थी कि क्या करूं, तो उन बच्चों को क्या मैसेज आप देना चाहोगे?
मैं सर उनको केवल एक ही मैसेज दूंगा, हारना नहीं।
राइट,
अपने पास बहुत से ऑप्शंस हैं जिनसे आप बाहर निकलोगे और बहुत अच्छी growth.
right, great, it was nice talking to you, बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके। Congratulations and all the best. I hope कि आप एक अच्छे लेवल पे, एक अच्छी पोजीशन पे बीएफएसआई इंडस्ट्री में रहो और मेहनत करते रहो। Thank you.
Thank you sir, thank you sir.